नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel INNOVATORSADDA पर। आज जो हम लोग टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं पिछली video की कंटिन्यूएशन में है, जो कि हम लोगों ने Diabetes के बारे में डिस्कस किया था और Oral hypoglycemics के बारे में डिस्कस किया था। उसी video के कंटिन्यूएशन में हम लोग जो डिस्कस आज करने वाले हैं वो हम लोग करने वाले हैं Insulin के बारे में। मैंने आपसे पहले ही कहा था कि इसके बाद सीधे बैक टू बैक Insulin की video आएगी। एक इन्फॉर्मेशन आपको सबसे पहले कह दूं कि वीडियोज़ जो है थोड़ी सी रेगुलर नहीं आने का रीज़न मेरी हेल्थ कंसर्न था, तो हेल्थ की वजह से वीडियोस नहीं आ पा रही थी। दूसरा ये है कि बहुत सारी चीज़ें आप सब सब समझ रहे हो कि थोड़ा सा हमारा कंट्री जो है और हम लोग जो है काफ़ी टिपिकल सिचुएशन से बिल्कुल गुजर रहे हैं। अभी बहुत टफ टाइम है हम सभी के लिए, तो एक दूसरे का मोरल सपोर्ट करना, एक दूसरे को फिनेंशियली सपोर्ट करना, जिस भी तरीके से आप कर सकते हो सपोर्ट आपको करना चाहिए। बहुत सारी ज़िंदगियाँ हमने खोई है, शायद आप सभी में से बहुत सारे लोग हैं जिन्होंने अपनों को खो दिया होगा इस समय। तो ये सारी चीज़ें बैकग्राउंड में चल रही हैं, तो इस समय पे बिल्कुल पढ़ाई पे फोकस कर पाना और वीडियोस लेके आ पाना थोड़ा सा टिपिकल था, क्योंकि मेरे नोन में कई लोगों की बहुत, कई लोगों की डेथ हो गई और थोड़ा उस सिचुएशन से अपने आप को बाहर निकल के आना थोड़ा सा टाइम लगता है। देखिए टिपिकल टाइम है, टफ टाइम है, हम सभी को फेस करना पड़ता है लाइफ में, क्योंकि ये सेकंड जो कोरोना वायरस की कोविड, ये जो सेकंड वेव आई है बहुत ही ज़्यादा डेंजरस है, क्योंकि जो स्ट्रेन, नया वाला स्ट्रेन आया है वो डबल म्यूटेंट है, ट्रिपल म्यूटेंट भी है। सो वो सीधे लंग्स पे अटैक कर रहा है और सांस लेने की दिक्कत हो रही है, तो ऑक्सीजन वगैरह की बहुत सारी दिक्कत होने वाली है। ठीक है, तो अभी धीरे धीरे बहुत ज़्यादा पैनिक होने की ज़रूरत नहीं है आपको। सिचुएशन जो भी आ रही है उसको फेस करिए, गवर्नमेंट भी अपने लेवल पे काम कर रही है, आपको अपना ध्यान ज़्यादा रखना है। ठीक है, अपने हिसाब से ज़्यादा, बहुत ज़्यादा डिपेंडेंट नहीं रहना कि सरकार ये करेगी वो करेगी, अपने हिसाब से करते रहिए सारी चीज़ें जितना आप कर सकते हैं। ठीक है, तो पढ़ाई लिखाई भी, करियर भी ज़्यादा ज़रूरी है। ठीक है, क्योंकि ये कई बच्चों का फाइनल ईयर भी होगा, कई बच्चे जो एग्ज़ाम वगैरह की प्रिपरेशन कर रहे होंगे, वेट कर रहे होंगे। ठीक है, तो उसी सिलसिले में हम लोग जो है Insulin के बारे में हम लोग पढ़ने वाले हैं आज। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि सबसे पहले, इसके पहले जो मैंने वीडियोस बनाई हुई हैं वो Oral hypoglycemics पे बनाई हुई है, फार्माकोलॉजी वाले प्लेलिस्ट में। इससे पहले एक video मैंने Diabetes के बारे में, ताकि एक कॉमन पीपल भी समझ सके, आप भी समझ सको, उसको देखोगे तो आपको सारी समझ में आएगी। तो चलिए शुरू करते हैं हम लोग Insulin के बारे में। सबसे पहले जो मेरे क्लास का एजेंडा होगा, what we are going to discuss in this class, basically three things we are going to focus. Insulin के बारे में हम लोग पढ़ने वाले हैं, डिस्कस करने वाले हैं, कैसे काम करते हैं Insulin, उसके अलावा Type of Insulin कौन कौन से होते हैं। आप में से बहुत सारे लोगों को जिनको जानकारी होगी, मैं ये अपना एक्सपीरियंस किताब के थ्रू भी, जो नेट पर रिसर्च किया मैंने उससे भी, और मेरा अपना खुद का एक्सपीरियंस जो नोवो नॉर्डिस्क कंपनी में काम करने का रहा है, उस एक्सपीरियंस को मैं यहाँ पे यूटिलाइज करूँगा ठीक है, और आपको समझाने की कोशिश करूंगा बहुत सिंपल लैंग्वेज में। सो, सबसे पहला हमारा जो एजेंडा है वो Insulin के बारे में, about insulin we are going to discuss. So about insulin हम सबसे पहले ये समझते हैं कि सवाल कहाँ कहाँ से बन सकते हैं, because this whole topic is going to be important for your semester exam, drug inspector exam, pharmacist exam, GPAT and NIPER. So right now अभी जो जीपैट नाइपर के एग्जाम फिलअप हो रहे हैं जब मैं video रिकॉर्ड कर रहा हूँ, और उसके अलावा जो अभी सामने आपके बहुत सारे फार्मासिस्ट के एग्जाम में निकल रहे हैं। So this topic, this whole subject is going to be important in all exams. So starting from the insulin. Insulin सबसे पहले एक भाई साहब थे, there were a scientist Banting and Best, दो साइंटिस्ट थे। इन्होंने in 1921 they discovered the molecule insulin. सबसे पहले Insulin के बारे में इन्हीं को पता लगा, किनको? बैंटिंग और बेस्ट को 1921 में। So first question comes from this portion, तो यहां से पहला क्वेश्चन एक हो गया आपका। उसके अलावा अगर हम Insulin के स्ट्रक्चर की बात करें, Insulin है क्या एग्जैक्टली, तो Insulin क्या आपको लगता है? कार्बोहाइड्रेट है, प्रोटीन है, क्या चीज़ है? आपको क्या लग रहा है? इस स्ट्रक्चर को जरा ध्यान से आप देखिए थोड़ा सा। देखिए स्क्रीनशॉट लेने से आपको कुछ नहीं होगा कि आप स्क्रीनशॉट लेके या वीडियोस डाउनलोड करके समझ लोगे, आपको कुछ नहीं समझ में आने वाला जब तक सारी वीडियोस पूरी नहीं देखोगे। एक एक चीज़ें मैं डिस्कस, ये जैसे पॉइंट्स लिखा हुआ मैं इसको एलेबोरेट करता हूँ, इस पॉइंट से रिलेटेड भी एक्स्ट्रा बताता हूँ, तो आप स्क्रीनशॉट लेके कभी भी कंप्लीट इन्फॉर्मेशन नहीं समझ पाओगे। इसको जरा ध्यान से आप देखो, आपको क्या समझ में आ रहा है? आपको दो चीज़ें समझ में आ रही होंगी, एक तो ए चेन आपको समझ में आ रही हो, एक बी चेन समझ में आ रही होगी आपको, ठीक है। तो आप किताबों में भी पढ़ते हो, के डी त्रिपाठी में भी पढ़ते हो आप कि insulin consist of two chain, दो चेन होता है, एक का नाम होता है ए चेन, एक का नाम होता है बी चेन, और जिसमें क्या होता है 51 अमीनो एसिड। तो यहां लिख लीजिए आप 51 अमीनो एसिड, ये सब क्वेश्चन है। So here the question comes, insulin is made up of how much amino acids? 51, 51, 51 amino acid. So basically A chain contains 21 amino acid. So here I have written in indication 21 amino acid. Here in case of B chain I have written 30. So 20 plus 31, 51 amino acid. So insulin आपका अमीनो एसिड है, तो अमीनो एसिड किस चीज से मिलकर बने होते हैं, या प्रोटीन किस चीज से मिलकर बना होता है? बिल्डिंग ब्लॉक क्या है आपका? जो प्रोटीन बना होता है अमीनो एसिड से बना होता है या फिर अलग होता है, किस चीज से होता है? तो अगर मैं पूछूं कि ये जो मॉलिक्यूल है Insulin, जो कि first biotechnology recombinant DNA technology product है, याद रखिए इसके बारे में, फर्स्ट, ये सारी इंफॉर्मेशन मैंने लिखे नहीं हुआ, रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी प्रोडक्ट। तो सबसे पहले रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी प्रोडक्ट जो है वो कौन सा आपका है? Insulin. ये मैं चीज़ आपको बायोटेक की जब क्लासेस लूंगा तो उसमें बताऊंगा रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी क्या है, क्लोनिंग क्या है, हाइब्रिडोमा टेक्निक क्या है। This all things will be discussed in the biotech classes. Understand? So till now what we have covered, insulin basically consisting of 51 amino acid and it contains two chain. One chain is A chain and B chain. A chain is of 21 amino acid, B chain is of 30 amino acid. So first answer is very clear कि अमीनो एसिड आपकी प्रोटीन से मिलकर बनी हुई है, ठीक है। अमीनो एसिड से एक यूनिट है और अमीनो एसिड कई सारे मिलकर क्या कर देंगे, प्रोटीन का स्ट्रक्चर कर रही हैं। तो ये आपका Insulin क्या है, एक प्रोटीन है, कार्बोहाइड्रेट नहीं है, फैट नहीं है, इट्स अ प्रोटीन। ये बात आपको समझ लेनी चाहिए यहाँ से, ठीक। अब ए चेन में ध्यान से आप देखोगे तो यहाँ पे मैंने लिखा हुआ है ये, ये सारे अमीनो, अब मैंने कहा कि 21 अमीनो एसिड, तो इसमें बहुत सारे होंगी, बहुत सारे अमीनो एसिड्स होंगी। अमीनो एसिड्स मैं बाद में पढ़ाऊंगा कि essential amino acid, non essential क्या क्या होती हैं, वो सारी चीज़, these all things I am going to discuss. But right now cysteine, अब ये जो चेन है इसमें डिफरेंट डिफरेंट अमीनो एसिड होती हैं, ठीक है। तो यहाँ पे सिस्टीन यानी कि इस वाले चेन में, इस वाले चेन में, यानी कि ये जो ए और बी चेन है ये कनेक्टेड होती हैं डाइसल्फाइड बॉन्ड से। दो सल्फाइड बॉन्ड होते हैं, ठीक है। डाइसल्फाइड बॉन्ड से ए चेन और बी चेन किससे कनेक्टेड होती है, डाई। डाई का मतलब दो सल्फाइड बॉन्ड से कनेक्टेड होते हैं। सल्फाइड, सल्फर और सल्फर के बीच में सल्फाइड बॉन्ड है ये। और ये सल्फाइड बॉन्ड किस अमीनो एसिड को ऐड कर रहा है, सिस्टीन और सिस्टीन को। तो फार्मासिस्ट में पूछ देता है कि कितना अमीनो एसिड है, 51, लेकिन डीआई में क्या पूछेगा कि A chain and B chain are connected with disulphide bond. समझ गए, डाइसल्फाइड बॉन्ड से दो डाई, दो सल्फाइड बॉन्ड होते हैं। उसके अलावा और क्या डीआई के एग्जाम में पूछा जा सकता है कि ये जो डाइसल्फाइड बॉन्ड होते हैं वो किसके किसके बीच होते हैं। सो ये होते हैं सिस्टीन और सिस्टीन के बीच में, जो सिस्टीन और सिस्टीन अमीनो एसिड होती है उसके बीच में। अब ये जो डाइसल्फाइड बॉन्ड है, हो सकता है यहाँ पे और एक सिस्टीन, तो इसके बीच ये भी हो सकते हैं। तो दोनों चेन भी आपके डाइसल्फाइड बॉन्ड से बने हुए हैं, एक चेन में भी दो सिस्टीन मॉलिक्यूल जो होते हैं वो डाइसल्फाइड बॉन्ड से भी हो सकते हैं। लेकिन शर्त यह है कि जो डाइसल्फाइड बॉन्ड है वो सिस्टीन और सिस्टीन अमीनो एसिड के बीच में ही होगा। Understand, got the point? ये चीज़ आपको क्लियर होना चाहिए, डीआई में पूछा जाता है आपका। यहाँ पे ये सारी चीज़ें हमने क्लियर कर ली। अब ये Insulin है, ऐसा तो है नहीं कि हवा में उड़ के बन जाता है, इसको बनाने के लिए कोई स्टार्टिंग मॉलिक्यूल होता है, उसी को बोलते हैं प्रीकर्सर। जैसे आप किसी मॉलिक्यूल को सिंथेसाइज करते हो, ड्रग को सिंथेसाइज करते हो लैब में, तो एक स्टार्टिंग मटेरियल होता है, रॉ मटेरियल होता है। सो स्टार्टिंग मटेरियल क्या है इसका बॉडी में, प्रिकर्सर क्या है, प्री प्रो Insulin. तो यहां से भी क्वेश्चन आ जाता है, precursor of insulin is pre pro insulin. Understand? एक क्वेश्चन मैंने पिछली video में आप सभी से पूछा हुआ था कि ये इसका आप बताइएगा, ये जो Insulin है ये कहां से निकल रहा है, बीटा सेल से।
ठीक है, जिसको शॉर्ट फॉर्म में हम इस तरीके से दिखा देते हैं, बीटा सेल से। और ये बीटा सेल्स कहाँ है? आइसलेट्स ऑफ लैंगरहैंस। अब ये कहाँ है? पैनक्रियास। पैनक्रियास के अंदर आइसलेट ऑफ लैंगरहैंस है, उसके अंदर बीटा सेल्स है, ठीक है। अभी जो ग्लूकागन है वो कौन से सेल से निकलता है? अल्फा सेल से। अब आप बताओगे कि अल्फा सेल क्या ये आइसलेट ऑफ लैंगरहैंस में या अलग कहीं है? और जो सोमैटोस्टैटिन है वो डी सेल से निकलता है। तो लगे हाथ ये भी सवाल पूछा जाता है कि सोमैटोस्टैटिन जो रिलीज होता है वो कहाँ से रिलीज होता है? डी सेल से रिलीज होता है। ग्लूकोगन कहाँ से रिलीज होता है? अल्फा सेल से रिलीज होता है। आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताओगे कि अल्फा सेल और डी सेल्स का आइसलेट ऑफ लैंगरहैंस का ही पार्ट है या फिर कहीं और का पार्ट है, आप इस चीज़ को पता करके बताना, ठीक है। तो ये पूरा हमने Insulin के बारे में समझ लिया। अब हमने हमारा नेक्स्ट एजेंडा है कि Insulin काम कैसे करता है, ये भी तो समझना चाहिए ना कि Insulin काम कैसे करता है। तो मैं सबसे पहले हटा देता हूँ इसको, इसको हटा दूंगा, थोड़ा भीड़ कम हो जाएगी तो आप लोग घबराओगे नहीं, तो वरना कहोगे सर क्या पढ़ा रहे हो आप। तो ये जितने मैंने पॉइंट्स बताए, this all are questions in the previous year, तो आपको ये सारी चीज़ें समझना है। अब Insulin काम कैसे करता है ये जरा हम लोग समझते हैं। Insulin जो बेसिकली तीन जगह काम करता है आपकी बॉडी में, एक तो लीवर पे काम करता है, एक मसल्स पर काम करता है, एक एडिपोज टिश्यूज। लीवर कहाँ होता है? आपके लेफ्ट साइड में होता है कि राइट साइड में होता है? आप बताओगे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके। और लीवर के नीचे जस्ट आपका स्टमक होता है, स्टमक पार्ट है। तो लीवर, अब देखो Insulin, Insulin आपका क्या करता है? ब्लड ग्लूकोज को डाउन करने का काम करता है, कम करने का काम करता है। तो इसको क्या बोलेंगे? हाइपरग्लाइसीमिया कि हाइपो बोलेंगे? हाइपोग्लाइसीमिक इफेक्ट बोलेंगे। हाइपो मतलब कम, हाइपर मतलब ज्यादा। कहते हैं ना बहुत ज्यादा हाइपर क्यों हो रहे हो भाई? हाइपो, हाइपो का मतलब कम हो जाना, हाइपर का मतलब खराब हो जाना, ज्यादा हो जाना, ज्यादा का मतलब हाइपर, ठीक है। तो कोई चीज बहुत ज्यादा अति भी ठीक नहीं, हाइपर भी ठीक नहीं, कम भी ठीक नहीं है, नॉर्मल होना चाहिए। There should be a balance. So diabetes क्या है? ब्लड शुगर लेवल का बढ़ जाना। लेकिन Insulin क्या कर रहा है? ब्लड शुगर लेवल को रेगुलेट कर रहा है। रेगुलेट करने का मतलब जो बढ़ा हुआ ब्लड ग्लूकोज शुगर लेवल है उसको कम करने का काम कर रहा है। तो कम कैसे कर रहा है? वो तीन जगह से काम कर रहा है, तीन मैकेनिज्म से काम कर रहा है। सबसे पहले हम लोग लीवर पे देखते हैं। अब ये बताओ आपके बॉडी में ग्लूकोज है, ग्लूकोज का बढ़ा हुआ मात्रा है, क्या है? ग्लूकोज।
ब्लड शुगर किसको कहते हो आप? ग्लूकोज। तो ग्लूकोज बढ़ा हुआ है और Insulin क्या कर रहा है, कैसे कंट्रोल करेगा? कम करेगा। तो कम करने के लिए जो बॉडी में ग्लूकोज है उसको हटाना पड़ेगा या कम करना पड़ेगा, उसका कुछ उपाय करना पड़ेगा। सो उपाय क्या करना पड़ेगा कि जो ग्लूकोज है उसकी खपत बढ़ा दो। जैसे Insulin ने रिलीज किया, सॉरी ग्लूकोज आपके बॉडी, आपने कुछ खाया, ग्लूकोज बढ़ गया बॉडी का। अब क्या करो, जो Insulin है, Insulin क्या करता है, ग्लूकोज के अपटेक को बढ़ा देता है, यानी कि जल्दी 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 उस ग्लूकोज जो कि बॉडी में उसकी खपत हो जाती है, तो ग्लूकोज इकट्ठा नहीं हो पाता। जब इकट्ठा नहीं हो पाता तो आपका ब्लड लेवल, ग्लूकोज लेवल बढ़ नहीं, बढ़ता नहीं है। या फिर क्या कर देता है, ग्लाइकोजन सिंथेसिस, ग्लाइकोजन सिंथेसिस बढ़ा देता है। कौन? Insulin. अब Insulin अब क्या कर रहा है, ग्लूकोज को कम करने का काम कर रहा है, और अभी क्या है, ग्लूकोज ज़्यादा है, उसको क्या करना है, आपको कम करना है। तो कम करने के लिए क्या करना पड़ेगा, जो Insulin, जो ग्लूकोज लेवल रिलीज हो चुका है, जो ग्लूकोज बॉडी में है, उसकी खपत बढ़ा दो, अपटेक को बढ़ा दो। सारे जितने बॉडी के पार्ट्स हैं वो ग्लूकोज ज़्यादा ज़्यादा लेने लगे, दिमाग ज़्यादा यूज़ करने लगे, मसल ज़्यादा ग्लूकोज को यूज़ करने लगे, ठीक है। तो वो ग्लूकोज नहीं इकट्ठा रहेगा तो आपका ग्लूकोज डाउन हो जाएगा। दूसरा तरीका क्या है कि ग्लूकोज को ग्लाइकोजन में कन्वर्ट कर दो। ये जो ग्लूकोज है, अब ऐसा तो है नहीं कि बॉडी में तुरंत ग्लूकोज जो है खत्म हो जाएगा, खा जाएगी उसकी बॉडी, तो ग्लूकोज से ग्लाइकोजन में कन्वर्ट कर दो। आप मुझे बताओगे ग्लूकोज से ग्लाइकोजन कहाँ कन्वर्ट होता है, और ग्लाइकोजन में क्या हो जाएगा, स्टोर हो जाएगा। तो ग्लूकोज का स्टोरेज फॉर्म क्या है, ग्लाइकोजन। ग्लूकोज बॉडी में कहाँ, किस स्टोर में फॉर्म होता है, ग्लाइकोजन फॉर्म में होता है, ग्लूकोज फॉर्म में स्टोर नहीं होता है। और ये ग्लाइकोजन कहाँ स्टोर होता है आप बताओगे, पैनक्रियाज में होता है कि गॉल ब्लैडर में होता है, कहाँ होता है, आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताओगे, ठीक है। तो जो ग्लूकोज रिलीज हुआ था, क्योंकि वही Diabetes बढ़ाने का काम कर रहा था, उसको ग्लाइकोजन में कन्वर्ट कर दो, यानी कि ज़्यादा हो गया कोई चीज़ तो स्टोर करके रख दो, धीरे धीरे चलो एक हफ्ते बाद फिर खा लेंगे उसको। तो ये इसको हमने क्या कर दिया, ग्लाइकोजन में कन्वर्ट कर दिया, ठीक है। चलो तीसरी चीज होती है ग्लाइकोजेनोलिसिस को इनहिबिट कर देना, रोक देना। ग्लाइकोजेनोलिसिस जरा समझते हैं हम लोग क्या है ये। ये टर्म जो है ना बड़ा कंफ्यूजन होता है, पहले समझ लेते हैं। ग्लाइकोजेनोलिसिस, देखो लिसिस वर्ड जहां भी होगा इसका मतलब होता है ब्रेकेज। ग्लाइकोजन, ग्लाइकोजन का टूटना, और ग्लाइकोजन टूट के किस में कन्वर्ट होगा, ग्लूकोज में। लेकिन यहां तो ऑलरेडी ग्लूकोज बढ़ा हुआ है, इसीलिए हम लोग ग्लूकोज को ग्लाइकोजन में कर रहे हैं। लेकिन जब आपकी बॉडी में ग्लूकोज की कमी हो जाएगी, जब आप भूखे रहते हो, कहते हैं ना कि व्रत रखा हुआ, भूखे हुए हैं या कई दिन तक खाना नहीं खाया, तो यही जो ग्लाइकोजन है वो टूटता है किसमें, ग्लूकोज में, और आपके शरीर को शक्ति मिलती रहती है, एनर्जी मिलती रहती है। तो आपने यहाँ पे एक्स्ट्रा ग्लूकोज होगा, इसको स्टोर कर दिया। अब किसी दिन आप व्रत रखोगे, नहीं खाना खाओगे दो दिन तीन दिन, तो ये जो ग्लूकोज है वो टूट टूट के यहाँ पे ग्लूकोज के फॉर्म में आएगा। इसी को बोलते हैं ग्लाइकोजेनोलिसिस।
यानी ग्लाइकोजन, देखो लिख रहा है ना ग्लाइकोजेनो, यानी ग्लाइकोजन का लिसिस हो रहा है, तो ग्लाइकोजन टूट के किस में जाएगा, ग्लूकोज में। तो, तो जब, जब ऑलरेडी ग्लूकोज है और फिर आप तोड़ के ग्लूकोज ला रहे हैं, यानी कि ग्लूकोज बढ़ाने का काम कर रहे हो आप, तो बढ़ाना नहीं, इनहिबिट करना है। ये जो डैश लाइन मैंने बनाया इसका मतलब इनहिबिट, इनहिबिट का मतलब रोकना। तो ये जो ग्लाइकोजन से ग्लूकोज हो रहा था इसको रोकना है, बशर्ते हमको ये करना है कि ये जो ग्लूकोज एक्स्ट्रा है उसको ग्लाइकोजन में कन्वर्ट कर देना है। समझ गए, कंफ्यूजन नहीं होना है। Diabetes बढ़ गया है, ग्लूकोज बढ़ गया है, तो ग्लूकोज को कम करना है, तो ग्लूकोज यहाँ पे है ऑलरेडी, इसको कम करने के लिए क्या करोगे, ग्लाइकोजन में कन्वर्ट कर दोगे। इसीलिए जो बॉडी में प्रोसेस हो रही है ग्लाइकोजेनोलिसिस, यानी कि ग्लाइकोजन से ग्लूकोज हो रहा है, इसको रोकना पड़ेगा, नहीं तो ग्लूकोज ऑलरेडी बढ़ा हुआ फिर बढ़ जाएगा ग्लूकोज, इसलिए यहाँ रोकना पड़ेगा, ग्लाइकोजेनोलिसिस को इनहिबिट करना पड़ेगा, ठीक है। तो ग्लाइकोजेनेसिस को इनहिबिट कर रहे हो, साथ साथ ग्लूकोज से ग्लाइकोजन में कन्वर्ट करा रहे हो। तो एक तो जो ग्लूकोज बन रहा है उसको बनने नहीं दे रहे हो, तो जो बना हुआ उसको स्टोर कर ले रहे हो, तो ग्लूकोज कम हो जा रहा है, इसीलिए आपका लीवर क्या कर लेता है, कंट्रोल कर लेता है, ठीक है। और लीवर कैसे कंट्रोल करता है, Insulin की मदद से काम करता है। चलो ये हमने समझ लिया जरा ये सारी चीज़ें। अब जरा एक और चीज़ हम लोग टर्म समझते हैं। यहाँ पर एक टर्म लिखा हुआ है ग्लूकोनियोजेनेसिस। ग्लूकोनियोजेनेसिस, जेनेसिस का मतलब होता है प्रोडक्शन, किसी चीज का बनना, प्रोडक्शन। नियो, अब नियो का मतलब नया ग्लूकोज, नया ग्लूकोज बन रहा है। नया ग्लूकोज किससे बन रहा है, प्रोटीन से, पायरुवेट से, ग्लिसरॉल से, इन सब से ग्लूकोज बन रहा है। तो Diabetes में तो ऑलरेडी ग्लूकोज है, तो यहाँ पे इससे ग्लूकोज बन रहा है, तो इसको बंद करोगे कि स्टार्ट करोगे? बंद करोगे, इसीलिए इसको कहते हैं इनहिबिट करोगे, इनहिबिट करोगे। तो ऐसी सारी प्रोसेस जो ग्लूकोज बना रही हैं उन सबको बंद करोगे। तो ग्लूकोज कौन बना रहा था, ग्लाइकोजेनोलिसिस, क्योंकि ग्लाइकोजन से ग्लूकोज में कन्वर्ट हो रहा था, उसको बंद कर दोगे। ग्लूकोनियोजेनेसिस, ग्लूकोनियोजेनेसिस में प्रोटीन, पायरुवेट और ग्लिसरॉल से ग्लूकोज बन रहा था, तो उसको बंद कर दोगे। तो इन दोनों को बंद कर देना है। और सही क्या करना है, चालू क्या करना है कि ये जो ग्लूकोज है वो आपका ग्लाइकोजन में स्टोर हो जाए, ठीक है। इसको स्टिमुलेट करना है स्टोरेज को। तो ये पूरा लीवर पे कैसे काम करता है Insulin, now it's clear. चलो अब जरा हम लोग समझते थोड़ा सा और। अब मांसपेशियों में कैसे काम करता है, आप देखते हो कि जब खाना नहीं खा पाते, हम कुपोषण का शिकार होने लगते हैं, तो हमारी जो मसल्स होती हैं वो ब्रेक डाउन होने लगती है। मसल्स ब्रेक होने, ब्रेक होके फिर वही हमारे नरिशमेंट का काम करती हैं। तो मसल्स पे कैसे Insulin काम करता है वो हम लोग जरा समझते हैं। तो सबसे पहला फंडा मैंने बनाया है कि जब ग्लूकोज हो चुका है तो ग्लूकोज को बॉडी में यूटिलाइज करना है कि ग्लूकोज यूज हो। जब ग्लूकोज यूज हो जाएगा तो ग्लूकोज कम होने लगेगा। दूसरा तरीका क्या है बॉडी में? दूसरा तरीका यह है कि ऐसी सारी प्रोसेस जहां से ग्लूकोज आ रहा है उसको बंद कर दो। तो हमने ग्लूकोनियोजेनेसिस को बंद किया, ग्लाइकोजेनोलिसिस को बंद किया। समझ गए? ये दो चीज क्लियर हो गई। अब मसल्स में Insulin कैसे काम कर रहा है, तो ग्लूकोज अपटेक और यूटिलाइजेशन वहां भी किया था हमने, यहां भी किया हमने। यहां पे प्रोटियोलिसिस, अब प्रोटीन से भी तो टूट के आपका बन रहा है ना ग्लूकोनियोजेनेसिस में, तो प्रोटियोलिसिस को अगर प्रोटीन बार बार ब्रेक होगा तो वो ग्लूकोज में कन्वर्ट होगा। किसके तहत? ग्लूकोनियोजेनेसिस के तहत। इसलिए प्रोटियोलिसिस को इनहिबिट करना पड़ेगा। मैंने कहा ना आपका ग्लूकोज है, आप समझो ग्लूकोज को कंट्रोल करने के लिए एक तरफ आप क्या करोगे, जो ग्लूकोज है ऑलरेडी बॉडी में उसका यूटिलाइजेशन करोगे। दूसरा क्या है, जहां से ग्लूकोज रिलीज हो रहा है उसको इनहिबिट करोगे। तो अपटेक भी आप बढ़ा रहे हो यहां पे, और प्रोटियोलिसिस, प्रोटीन क्या कर रहा है, टूट के ग्लूकोज में जा रहा है, किसके थ्रू? ग्लूकोनियोजेनेसिस के थ्रू। तो इसको बंद कर दोगे, ठीक है, मसल्स में। उसके अलावा एडिपोज टिश्यू, एडिपोज टिश्यू क्या होते हैं? ये फैट के टिश्यूज होते हैं, एडिपोज टिश्यूज फैट के टिश्यूज होते हैं। तो लाइपोलिसिस, अब लाइपोलिसिस में क्या होता है, लाइपोलिसिस में क्या होता है आप बताओगे कि लाइपोलिसिस में क्या होता है। ग्लूकोज का अपटेक, देखो ग्लूकोज का अपटेक यहां भी करोगे, ग्लूकोज का अपटेक यहां भी ज्यादा करोगे, ग्लूकोज का अपटेक यहां। तो दो तरीके से हम लोग ग्लूकोज कम कर रहे हैं, हम नहीं कम कर रहे, Insulin कर रहा है। एक क्या कर रहा है कि जो ग्लूकोज है उसके यूज को बढ़ा दे रहा है, ये वाला तरीका अपना रहा है। दूसरा तरीका है कि जहां से ग्लूकोज बनने की संभावना है, रिलीज हो रही है, उसको ब्लॉक कर दे रहा है, चाहे वो ग्लूकोनियोजेनेसिस हो, चाहे वो ग्लाइकोजेनोलिसिस हो, चाहे प्रोटियोलिसिस हो, चाहे लाइपोलिसिस हो, इन सबको बंद करने का काम कर रहा है। चलिए अब ज़्यादा इस पर डिस्कस करेंगे तो you will be confused. So I think till now it's very clear to all of you. Okay, so moving ahead on the third topic for the today's discussion, that is type of insulin. तो आपकी Insulin रैपिड भी होती है, आपकी Insulin शॉर्ट भी होती है, आपकी Insulin इंटरमीडिएट भी होती है, आपकी Insulin लॉन्ग एक्टिंग भी होती है। लेकिन how we are going to classify that this insulin is rapid? Rapid means what? बहुत तेजी से काम करेगी। तो आपका ग्लूकोज भी आप देखते हो, मैंने फर्स्ट लेक्चर में बताया हुआ, एक रैंडम ग्लूकोज होता है, एक होता है फास्टिंग। रैंडम ग्लूकोज मतलब कभी भी, अभी मेरा ग्लूकोज नाप लो क्या है वो रैंडम ग्लूकोज लेवल बता देगा। लेकिन फास्टिंग या फिर पोस्ट प्रैंडियल, फास्टिंग का मतलब खाना नहीं खाया उससे पहले क्या ग्लूकोज है। पोस्ट प्रैंडियल खाना खा लिया उसके बाद क्या है, कोई भी चीज़ खाओगे तो बॉडी में ग्लूकोज बढ़ेगा, तो पोस्ट प्रैंडियल ग्लूकोज लेवल बढ़ जाता है आपका। पोस्ट प्रैंडियल खाने के बाद फास्टिंग, भूख, भूखे पेट खाया नहीं आपने, रैंडम कभी भी रैंडमली आप करा दो। तो तीन ग्लूकोज हम लोग करते हैं, ठीक है, जिसमें रैंडम तो ऐसे ही हम लोग मशीन से चेक कर लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं, फास्टिंग भी मशीन से चेक होता है, पोस्ट प्रैंडियल भी। लेकिन पोस्ट प्रैंडियल में क्या होता है, एक होता है oral, oral glucose tolerance test, इसमें ग्लूकोज दिया जाता है आपको, ग्लूकोज ओरली दिया जाता है, फिर उसके बाद ब्लड ग्लूकोज लेवल को नापा जाता है। मैंने पहले video में बताया हुआ है, इसमें मैं डिस्कशन नहीं करूंगा, otherwise video will be very lengthy, आप बोर भी हो जाओगे इतना मिनट देख नहीं पाते, क्योंकि this is not going to be the entertainment video, ये एजुकेशन की है। तो रैपिड, रैपिड करने का मतलब बहुत तेजी से काम करे, किसी का ग्लूकोज लेवल बढ़ा हुआ तुरंत कम कर दे, डाउन कर दे। तो Insulin लिस्पार्ट और Insulin एस्पार्ट, लिख लो नाम, लिस्पार्ट और एस्पार्ट। अब एस्पार्ट लिस्पार्ट ये क्या है? अब Insulin क्या है, अमीनो एसिड से बना हुआ ना, तो ये भी तो अमीनो एसिड ही है, उन्हीं के नाम से पड़ा हुआ है aspart. Short acting insulin, short acting बहुत थोड़ी देर के लिए काम करती हैं, थोड़ी देर के लिए काम करेंगे तो उसको बोलते हैं रेगुलर या सॉल्युबल Insulin. ये एग्जाम्पल आपको याद होने चाहिए, ये पूछे जाते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट कैटेगरी जो है ये पूछी जाती है आपसे, डीआई वगैरह में यही पूछी जाती है। इंटरमीडिएट, लेकिन मैं ये कैसे मान लूँ कि इंटरमीडिएट, इंटरमीडिएट का मतलब एक टाइम होगा कि छः से आठ, दस से बारह घंटे, तो आप बताओगे कि ये इंटरमीडिएट का मतलब कितने घंटे होता है और लॉन्ग एक्टिंग का मतलब कितने घंटे होता है, ठीक है। आपको बता दूं कि Insulin हम लोग किससे देते हैं, सबक्यूटेनियस से, चमड़ी पर, ये जो चमड़ी है यहाँ ऐसे डिवाइस से लगाते हैं इस तरीके से, ठीक है। लेकिन आपसे लगे हाथ ये भी सवाल है कि हम लोग ओरली क्यों नहीं खाते Insulin, Oral Insulin क्यों नहीं है? अगर हम लोग टैबलेट बना के Insulin के खा लेंगे तो क्या है। अभी इनहेलर Insulin की बात हो रही है कि इनहेल किया जाए, ठीक है, इंजेक्टेबल Insulin की बात हो रही है, सारी चीज़ें हम लोग जो है बात कर रहे हैं। इंजेक्टेबल तो खैर ये सबक्यूटेनियस वाली होती ही है, ठीक है, इंजेक्टेबल्स ही अभी आ रही है Insulin, लेकिन हम लोग Oral Insulin की भी बात कर रहे हैं और इनहेलेशनल Insulin की भी बात अभी हम लोग करने वाले हैं। लेकिन पहले Oral Insulin हम लोग क्यों नहीं ला पाए, अभी चल रहा है इस पे काम, प्रोसेस कुछ दिनों में मार्केट में आ जाएगी, हो सकता है कि प्रोडक्शन स्टार्ट भी हो गया हो, रिसेंट अपडेट, ठीक है। तो इंटरमीडिएट एक्टिंग में Insulin जिंक सस्पेंशन, ये जिंक बहुत इंपॉर्टेंट है, इसी को बोलते हैं lente insulin, lente L E N T E. तो Insulin जिंक सस्पेंशन को लेंटे Insulin भी बोलते हैं, that is of intermediate category insulin. उसके अलावा एक है एनपीएच, ये बहुत पूछा जाता है आपसे, neutral protamine Hagedorn, neutral protamine Hagedorn, NPH या आइसोफेन Insulin बोलते हैं इसको। तो जब आइसोफेन Insulin आ जाए या जिंक Insulin आ जाए, जिंक या आइसोफेन, ये कौन सी है? इंटरमीडिएट एक्टिंग Insulin है, ठीक है। उसके अलावा जो लॉन्ग एक्टिंग है, लॉन्ग एक्टिंग मतलब काफ़ी देर तक काम करती है, तो काफ़ी देर तक कौन काम करती? Insulin ग्लार्जिन, Insulin डेटेमिर। तो ये जो ग्लार्जिन है वो एक लैंटस प्रोडक्ट का नाम है, ठीक है। देखो Insulin में जो अच्छी कंपनीज हैं वो सबसे टॉप पे चल रही है नोवो नॉर्डिस्क। उसके अलावा बढ़िया कंपनी है इलाई लिली, जो कि इसका कॉम्पिटिटर है। उसके अलावा सनोफी चल रहा है, सनोफी अवेंटिस। उसके अलावा ल्यूपिन। तो ये सारे जो कंपनीज है ना, ये सारे टॉप मोस्ट कंपनीज हैं जो Insulin के सेक्टर में काम कर रही हैं। इस कंपनी का एक ब्रांड है मिक्सटार्ड। मिक्सटार्ड में यही होता है एस्पार्ट और लिस्पार्ट, ठीक है। ये हर मेडिकल शॉप पे मिल जाएगा, पूरे दुनिया में नंबर वन ब्रांड है Insulin का मिक्सटार्ड। किस कंपनी का? नोवो नॉर्डिस्क का, ठीक है। और मैं जो ब्रांड पे काम कर रहा था वो था Victoza, G L P one receptor agonist था वो, विक्टोजा ब्रांड पे मैं काम कर रहा था, ठीक है। इसी का प्रोडक्ट था। मैं एडवर्टाइजमेंट कंपनी का नहीं कर रहा हूँ, कंपनी के बारे में बता रहा हूँ। कंपनी के बारे में इसलिए बता रहा हूँ ताकि आप जॉब के लिए भी देखते रहना। अगर आपको Diabetes के सेक्टर में जाना है, so this one is going to be best company. Netherland की कंपनी है, एमएलसी मल्टीनेशनल कंपनी है, बेंगलुरु हेडक्वार्टर है इसका, और आपको कई जगह टेरिटरी मिलती है। उसके अलावा Insulin ग्लार्जिन और Insulin डेटामिर, ये कौन सी है? लॉन्ग एक्टिंग Insulin है, ठीक है। जो ग्लार्जिन है वो लैंक्टस के नाम से आता है। क्यों याद है मुझे ब्रांड? क्योंकि हमारा कॉम्पिटिटर था। लैंक्टस किसका था? इलाई लिली का। और नोवो नॉर्डिस्क में मैंने काम किया तो मैं अपने का कॉम्पिटिटर या अपने कॉम्पिटिटर के प्रोडक्ट के बारे में नहीं जानूंगा, जानूंगा, ठीक है। जनुविया आता है टैबलेट, आपने देखा होगा Oral hypoglycemics, जनुविया के नाम से आता है, ठीक है। अब डेटामिर किसका कंपनी का था? नोवो नॉर्डिस्क। तो आजकल Insulin जो है ना वो डिवाइस के फॉर्म में, अभी मेरे पास वो डिवाइस नहीं है, जो डिवाइस है वो एक मेरे पास सैंपल जो घर पे पड़ा हुआ था, तो अभी मैं जहाँ रह रहा हूँ वहाँ पर डिवाइस नहीं, वरना मैं आपको दिखाता कि Insulin की डिवाइस एग्जैक्टली कैसे होती है, ठीक है। पेन की तरह, जैसे ये पेन है ना, बिल्कुल एकदम सेम इसी तरीके से डिवाइस में आती है Insulin, और उसकी निडल बहुत पतली होती है, बहुत ही पतली होती है, 21 गेज के आसपास होती है, बहुत ही बारीक होती है वो, ठीक है। और इसी तरीके से बिल्कुल एकदम मार्कर की तरह ही होता है, और इतना ही मोटा होता है और इतना ही लेंथ भी उसकी होती है, ठीक है। थिकनेस भी यही होती है पेन की थिकनेस बिल्कुल। और इसी तरीके से पेन को आपने रिमूव, यहाँ पे जैसे रिमूव करो उसको रिमूव नहीं करना होता, उसको टाइट्रेट करना होता है ऐसे ऐसे इस, इस तरीके से। यहाँ पे Insulin के वो होगी, ऐसे आप यहाँ पीछे पे ऐसे टाइट्रेट करना होता है, 1 यूनिट, 2 यूनिट, 3 यूनिट, 4 यूनिट, इस तरीके से करना होता है, ठीक है। और उसके बाद पेन से इसको ऐसे लगा के इंजेक्ट कर लेना होता है, ठीक है। ऐसे नहीं करना था, पीछे जै-, जैसे आप जब इसको मूव करोगे तो Insulin इस तरीके से उसमें लोड हो जाएगा, फिर ऐसे प्रेस करके यहाँ लगा के ऐसे प्रेस कर देना होता है इस तरीके से। तो ये डिवाइस पूरी Insulin की यूज़ करने की होती है। तो हम लोग आज जो है बिल्कुल डिस्कस किए Insulin के बारे में, Insulin काम कैसे करता है, उसके अलावा Typesofinsulins के बारे में हमने समझा हुआ, ठीक है। तो जब भी कभी Insulin का भविष्य बहुत सिक्योर है।
अब मैं अगर बात करूं कि Insulin कहाँ कहाँ पे किस में यूज़ किया जाता है, वो सारी चीज़ें हम लोग समझते हैं ज़रा। Insulin के बारे में हम लोग और थोड़ा सा इन्फॉर्मेशन समझ लेते हैं, अपने नॉलेज को थोड़ा सा एक्सटेंड। ये सारी चीज़ें तो हमने पढ़ ली, उसके अलावा थोड़ा समझते हैं। अब आपने Diabetes में पढ़ा होगा टाइप वन, इससे पहले video वाले में मैंने बताया था टाइप टू। तो टाइप वन को आप क्या बोल रहे हो? टाइप वन को आप बोल रहे हो insulin dependent, type two non dependent है, ठीक। तो अगर पूछा जाए, पहला सवाल तो यही है कि अगर आपसे पूछा जाए कि Insulin किस में यूज करोगे, तो डिपेंडेंट है ये Insulin पे, बिना Insulin के इसका काम नहीं होने वाला है। तो यहाँ पे टाइप वन में Insulin ज़्यादातर यूज होती है, लेकिन टाइप टू में भी आजकल Insulin यूज हो रहा है। क्यों यूज हो रहा है? क्योंकि अर्ली Insulin यूज करने से जो बीटा सेल्स है वो बच जा रही है, तो बीटा सेल्स बच जा रही है तो उस पेशेंट की बेहतर क्वालिटी आ रही है। तो यहाँ पर भी नॉन डिपेंडेंट है, लेकिन Insulin यूज कर सकते हैं, और Insulin कई सारी स्टडीज हैं जो बताती हैं, तो Insulin यूज करने से बीटा सेल्स की लाइफ बच जाती है। थोड़ा सा एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन आपको बता दूं, शायद और वीडियोस में नहीं बता पाया था। टाइप टू जो होती है, अगर मैं पूछूं आपसे सवाल कि सबसे ज़्यादा दुनिया में कौन सी Diabetes है, तो टाइप टू है। इसको बोलते हैं मैच्योरिटी ऑनसेट। मैच्योरिटी ऑनसेट का मतलब थोड़ा वयस्क होने पे, थोड़ा सा बड़ा होने पे होती है, आपको बूढ़े बुजुर्ग लोगों में होती है, बड़े लोगों में होती है मैच्योरिटी ऑनसेट। और ज़्यादातर आपकी Diabetes नाइन्टी परसेंट जो Diabetes है वो टाइप टू ही है, यानी कि नॉन डिपेंडेंट है, ठीक है। और इसी को बोलते हैं मैच्योरिटी ऑनसेट। और सबसे ज़्यादा जो इसमें रोल देखा गया वो रोल देखा गया है जेनेटिक्स का, यानी ये जेनेटिक, इसको वर्ड बोलते हैं जेनेटिक प्रीडिस्पोजिशन। प्रीडिस्पोजिशन। अब ये कौन सी बला इतने टेक्निकल टेक्निकल वर्ड है। डिस्पोजिशन, प्रीडिस्पोजिशन का मतलब कि जेनेटिकली खतरा बहुत ज़्यादा रहता है। टाइप टू में क्या होता है, अगर आपके माँ को, बाप को, दादा को या बाबा दादा किसी को है तो वहाँ से Diabetes होने के चांसेस पूरे के पूरे हैं, ज़्यादातर हैं, ठीक है। तो टाइप टू Diabetes में जेनेटिकली ट्रांसफ़र होता है, नाइन्टी परसेंट से ज़्यादा Diabetes का काम होता है, Diabetes होता है टाइप टू, मैच्योरिटी ऑनसेट में होता है, बड़े बुजुर्ग लोगों में होता है, Insulin नॉन डिपेंडेंट होता है, लेकिन Insulin यूज की जाती है ताकि बीटा सेल्स को अर्ली स्टेज में बचाया जा सके। अब टाइप वन क्या है? टाइप वन जो है वो बच्चों में ज़्यादातर होती है, इसको बोलते हैं जुवेनाइल। तो आपने पढ़ा होगा जुवेनाइल जस्टिस एक्ट, जब कोई बच्चा क्रिमिनल एक्ट करता है छोटे पे तो उसको जुवेनाइल जस्टिस एक्ट के तहत सजा दी जाती है, उसको फिर आवास वगैरह में रखा जाता है, ठीक है। तो जुवेनाइल ऑनसेट बोलते हैं इसको, छोटे उम्र पे हो जाता है। तो बच्चों में ज़्यादातर कौन सी देखा जाता है? टाइप वन, ठीक है। और टाइप वन का Insulin डिपेंडेंट, यानी कि ऑटोइम्यून डिसऑर्डर की वजह से बीटा सेल डिस्ट्रक्ट हो गई या फिर पैदा होते वक्त बीटा सेल थी ही नहीं उसके अंदर, ठीक है। तो यहाँ पे बच्चे हो गई। और ये, ये टाइप टू ज़्यादा, ज़्यादा अवेलेबल है, ये थोड़ी सी कम हो गई, ठीक है। तो ये सारी इन्फॉर्मेशन, थोड़ा सा एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन थी, ये सारी कंपनीज हैं। ये कंपनीज नो नोटिस, कभी भी जब वैकेंसीज आपको बता दूं मैं कि जब वैकेंसीज वगैरह आपको देखना हो ना तो कंपनीज की वेबसाइट पे ज़रूर जाके आप देखा करो, जो कंपनी की वेबसाइट होती है।
ठीक है, होम पेज पर जाया करो आप। होम पेज पर जाओगे तो एक ऑप्शन होगा करियर, तो उसमें करंट ओपनिंग्स या फिर करंट वैकेंसीज इस तरीके से होता है। तो आप चाहे ईमेल कर दो चाहे ऑनलाइन अप्लाई कर दो यहाँ से भी। तो जितनी बढ़िया कंपनीज हैं उनकी वेबसाइट को ज़रूर जाके आप देखा करो। तो यहाँ से तो साथ साथ आपने Diabetes Insulin के बारे में भी सीखा और साथ साथ इन कंपनियों का नाम भी जाना और अपने अपने जॉब के अपॉर्चुनिटीज़ को भी आपने समझा, कैसे अप्लाई करना वो भी थोड़ा सा मैंने हिंट आपको दे दिया। ज़्यादा करूँगा तो video बहुत लंबी बन जाएगी, सारी चीज़ें हमने डिस्कस ऑलरेडी कर ली हुई है। तो आशा कर रहा हूँ कि आपको ये video बहुत अच्छी लगी होगी और आप बहुत चीज़ें सीख रहे होंगे। देखिए एक चीज़ मैं आपसे कहना चाहूँगा, आप लोग प्लीज़ बुरा मत मानिएगा इस चीज़ का, इसमें बुरा मानने वाली बात नहीं है। कुछ बच्चे ऐसे हैं जो स्क्रीनशॉट ले लेते हैं, स्क्रीनशॉट लेने से आपका कुछ भला नहीं होने वाला है। स्क्रीनशॉट से थोड़ा सा फ़ायदा आपका होगा कि एक जगह सारी चीज़ें मिल जाएगी। वो हिंट होते हैं, वो हिंट मैं इसलिए लेके आता हूँ कि मुझे याद नहीं है इसलिए नहीं लेके आता हूँ मैं, इसलिए लेके आता हूँ कि कोई पॉइंट मिस ना हो, आपको उस टॉपिक के बारे में सबसे अपडेटेड और सारी इन्फॉर्मेशन हो। अब ये बार बार आप Insulin डीआई के लिए अलग से थोड़ी नहीं पढ़ोगे, फार्मासिस्ट के अलग थोड़ी नहीं पढ़ोगे। इतना कायदे से मैंने आपको पढ़ा दिया वो Insulin का, आप डीआई का एग्जाम दे लो चाहे कहीं का दे लो, सारे आप क्वेश्चन देख लेना। अगर ना विश्वास हो तो आप फार्मासिस्ट का एग्जाम उठा के देखना, Insulin के सवाल क्या लग रहे हैं, आप डीआई का सवाल उठा के देखना, जीपट नाइपर का सारे सवाल सवाल होंगे, आपको गारंटी के साथ कह रहा हूँ मैं। तो टॉपिक इस तरीके से पढ़ो कि सारे क्वेश्चन सॉल्व हो जाए। तो बहुत रिसर्च के बाद टॉपिक आता है, तो आप इस चीज़ को शेयर किया करो ज़्यादा से ज़्यादा। देखो शेयरिंग करने से कुछ नहीं होता, ये मत सोचो कि मैं शेयर कर दूंगा तो मेरा कॉम्पिटिटर हो जाएगा। अब सोचो मैं, मेरे अंदर अगर ये भावना आ जाए एज ए टीचर कि मैं अगर पढ़ा दूंगा तो बच्चे होशियार हो जाएंगे, फिर मेरे ही कॉम्पिटिटर हो जाएंगे, ऐसा नहीं होता भाई, ठीक है, ऐसा नहीं होता। आप लोग इस चीज़ को मत गलत वे में मत, अदरवाइज मत लीजिए इस चीज़ को, ठीक है। शेयर करने से चीज़ें बढ़ती हैं, आपको कॉन्फिडेंस बढ़ता है। अगर मेरे पढ़ाने से, मेरे समझाने से, मैं ज़िंदगी में कुछ भी बनाऊँ, जो भी बनूँ मैं, लेकिन मेरे वजह से कितने लोगों की ज़िंदगियाँ हो रही हैं, कितने लोगों की ज़िंदगियाँ बदल रही हैं, तो क्यों नहीं मैं एक इनिशिएटिव लूँ, ठीक है। और बहुत इनोवेटिव तरीके से, आप नाम ही मैंने थोड़ा सबको स्टार्टिंग में लगा कि बहुत अजीब सा चैनल है INNOVATORSADDA, लेकिन आप सोच के देखो कि मैंने किस रखा, किस वजह से रखा उसका, क्योंकि अलग तरीके से आपको समझाया जाता है, चीज़ों को एकदम क्लियर करके समझाया जाता है, क्वालिटी वाइज video होती है। तो आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर किया करो, अपने तक मत रखा करो, लाइक किया करो, कमेंट है तो कमेंट क्वेश्चन में पूछा करो, मैं हर कमेंट का जवाब देता हूँ, ठीक है। भले से घंटा दो घंटा एक दिन बाद दूँ जवाब, लेकिन देता ज़रूर हूँ जवाब मैं उस चीज़ का, उस कमेंट का ज़रूर मैं जवाब देता हूँ। वीडियोज़ रेगुलर बेसिस पे आएंगे, मुझे पता है आप लोग में से बहुत सारे तैयारी कर रहे होंगे। अभी नहीं आने का कारण मैंने स्टार्टिंग में video में बता दिया आपको कि जो है थोड़ा सा कई लोगों की डेथ भी हो गई थी अपने नोन में और तबीयत भी थोड़ी नहीं सही चल रही थी, तो इस वजह से मैं नहीं ला पाया। लेकिन जब मुझे रियलाइज हुआ कि नहीं पढ़ाई बहुत ज़्यादा बच्चों की लॉस हो रही है, तो मुझे थोड़ा सा अभी, हालांकि मैं बहुत ज़्यादा फिट नहीं हूँ, लेकिन फिर भी इस हालत में हूँ कि मैं वीडियोज़ आपको बना के दे सकता हूँ, अपलोड कर सकता हूँ वीडियोस, ठीक है। क्योंकि आपकी पढ़ाई भी इंपॉर्टेंट है, मुझे आपकी चिंता है। क्यों चिंता है? क्योंकि आपने मेरे ऊपर ट्रस्ट किया है, और जब ट्रस्ट करते हो आप तो जिम्मेदारी बढ़ जाती है सामने वाले के ऊपर, ठीक है। तो मेरी जिम्मेदारी है, मेरी नैतिक जिम्मेदारी है कि मैं आपका ख्याल रखूँ, ठीक है। आप कुछ बनोगे तो मुझे लाइफ लॉन्ग याद रखोगे, मुझे नहीं पैसे आपसे चाहिए, लेकिन आप लाइफ लॉन्ग याद रखोगे, ठीक है। हालांकि वीडियोस बनाने में आप जानते हो इंटरनेट भी जाता है, टाइम भी जाता है, बहुत रिसर्च भी जाती है, सारी चीज़ें आती हैं, लेकिन अभी मेरा कोई टीम नहीं है तो बहुत ज़्यादा खर्च नहीं आ रहा, तो मैंने सारी वीडियो जो है फ्री रखी हुई है, क्योंकि एजुकेशन को फ्री रखना चाहिए, ज़्यादा से ज़्यादा एक्सेसिबल हो। अगर आप चार्ज भी ले तो बहुत मिनिमम चार्ज होना चाहिए, ताकि हर बच्चा गरीब से गरीब भी पढ़ पाए, अमीर से अमीर भी पढ़ पाए, ठीक है। तो सारी चीज़, अब सब लोग बी फार्मा डी फार्मा पढ़ने वाले सारे एक बैकग्राउंड से नहीं आते, किसके माँ बाप किस बैकग्राउंड से ला रहे हैं, ठीक है। लेकिन मेरा पूरा कोशिश रहती है पूरी कि हर बच्चा, चाहे कोई कितना भी अच्छा फाइनेंशियली अच्छा हो चाहे गरीब हो, सब पढ़े, सबको एक क्वालिटी की चीज़ मिले। भाई सबको जानने का हक है ना, सबको एग्जाम में बैठने का हक है, सबको एग्जाम देने का हक है। तो अगर आप शेयर करते हो वीडियोस को तो आप भला कर रहे हो लोगों का, ये बहुत पुण्य का काम, बहुत अच्छा काम कर रहे हो आप। और आपसे मैं क्या एक्सपेक्ट कर रहा हूँ, मैं आपसे कोई फीस नहीं ले रहा हूँ, कोई चार्ज नहीं ले रहा हूँ, कुछ भी नहीं ले रहा हूँ आपसे। क्या आप, आप लाइक करते हो, आप कमेंट करते हो, तो मेरा मोटिवेशन, एक सोर्स ऑफ मोटिवेशन है। आप शेयर करते हो, जब लोग मेरे से पूछते हैं, लोग इंटरेक्ट होते हैं, या किसी की ज़िंदगी बदलती है इस चीज़ से, तो बहुत अच्छा लगता है अपने आप को, ठीक है। तो आप मेरी बात को समझ रहे होगे, मेरे कंसर्न को समझ रहे होगे कि वीडियोस को आप देखा करो, जब तक ये स्क्रीनशॉट लेके देखोगे कुछ नहीं होना, वीडियोस को देखोगे तो एक एक चीज़ें समझोगे, क्योंकि मैं बहुत सारी चीज़ें आसपास की बताता हूँ पॉइंट्स के अलावा, ठीक है। तो आशा करता हूँ कि आप मेरी बात को समझोगे, अपनी पढ़ाई बिल्कुल कंटिन्यू रखोगे, ट्रस्ट ऐसे ही बनाए रखोगे, साथ हमेशा दिए रहना है, ठीक है, साथ छोड़ना नहीं है, लास्ट तक साथ हम लोग रहेगा, जब तक आप किसी मुकाम तक नहीं पहुंच जाओगे तब तक साथ रहेगा, ये मेरा प्रॉमिस आपसे। इसी वादे के साथ चलिए आज की क्लास एंड करते हैं हम लोग। नमस्कार।